Hey everyone, welcome back to my cooking lunch blog channel. तो दोपहर के बज रहे हैं बारह और लंच बनाने का टाइम हो गया है तो आ गई हूँ किचन के अंदर। और देखिए, दो से तीन घंटे पहले मैंने ये मसूर की दाल भीगने के लिए छोड़ी थी तो ये अच्छी तरीके से भीग गई है क्योंकि इसे भीगने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो आज जो रेसिपी है मैं इसी से बनाऊँगी, यानी कि आज की थाली मैं इसी दाल से बना करके तैयार करूँगी। तो क्या करेंगे ना कि सबसे पहले इसे दो से तीन पानी से अच्छी तरीके से धो लेंगे ताकि इसमें जो पाउडर लगा हुआ रहता है वो आराम से निकल जाए। अब क्या करेंगे ना कि एक जार ले लेंगे और जार के अंदर इस सारी दाल को डाल देंगे। ये दाल करीबन थ्री बाई फोर कप मैंने दाल ली थी और आप जितने भी हिसाब से बनाना चाह रहे हैं, यानी कि आपके घर में जितने भी मेंबर हैं, आप उसके हिसाब से दाल ले लें। अब मैंने इसके अंदर चार हरी मिर्च डाली है और आठ से दस कलियाँ लहसुन की डाली है और करीबन आठ से दस दाने मैंने काली मिर्च के डाले हैं और एक चम्मच मैंने इसके अंदर लगभग जीरा डाला है। और बिना पानी डाले ही आपको इसे पीसना है, इसमें आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। बिना पानी डाले भी ये अच्छी तरीके से पिस करके तैयार हो जाती है। तो देखिए इसका कितना स्मूथ सा पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। अब क्या करेंगे ना कि इसे दूसरे बर्तन में मैं शिफ्ट कर लूँगी ताकि हमें इसे फेंटने में आसानी रहे। अब क्या करेंगे ना कि इसे तीन से चार मिनट तक बहुत ही अच्छी तरीके से आपको फेंटना है और मैंने इसके अंदर लगभग एक चम्मच नमक डाला है। तो देखिए करीबन मेरे को तीन से चार मिनट हो गए हैं इसे फेंटते हुए और जितनी दाल आप फेंटेंगे ना तो दाल बिल्कुल हल्की हो जाएगी, यानी कि बहुत ही आपको ये देखने में और छूने में हल्की लगेगी। और अब क्या करेंगे ना कि इसे रखेंगे साइड में और फ्लेम के ऊपर मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है और उसके बाद मैंने क्या किया ना, इसके अंदर लगभग मैंने आधे गिलास के लगभग इसके अंदर पानी डाला है। और जो ये ऑडी रैप आता है ना, तो मैंने ये ले लिया है। तो मैं आपको बताती हूँ कि आप जब भी बड़ी बनाएं और अगर आप ज़्यादा तेल वाली बड़ी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपको बहुत ही सुविधा होगी। तो देखिए इस तरीके से जो जाली आती है ना, हम दूध वगैरह ढकते हैं, तो वो वाली जाली ले ली है और इस तरीके से मैंने ये पेपर को काट लिया था, यानी कि ऑडी रैप को काट लिया था। और ये मसूर की दाल वाला पेस्ट है, इसे आप धीरे धीरे करके इस तरीके से इसके ऊपर मीडियम साइज़ की बरी तोड़ लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे पूरा भर दिया है। अब क्या करेंगे ना कि कढ़ाई में पानी अच्छी तरीके से गर्म हो गया है तो इसके ऊपर हम इसे चढ़ा देंगे और इसे थाली की मदद से कवर कर देंगे। तो पाँच से सात मिनट आपको इसे चढ़ा करके रखना है। अब दूसरी तरफ क्या करेंगे ना कि मैंने चावल लिए हैं, तो मैं आज ये वाले चावल बनाऊंगी जिनमें से स्टार्च निकलता है। तो आज मैं मांड वाले चावल बनाऊंगी ताकि मैं कभी-कभी तो मेरे को ये खाने का बहुत ही मन करता है। ऐसे तो मैं बासमती चावल बनाती हूँ, लेकिन इस बार हस्बैंड ये लेकर के आए थे, वो घर गए हुए थे तो वहाँ से लेकर के आए हैं। तो देखिए अब क्या करेंगे, मैंने इसे पानी डाल करके और ये गर्म पानी में मैंने इसे डाल दिया है और जब तक ये पकते हैं तब तक हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाएगी। तो इधर दूसरी तरफ मैं फोक की मदद से इसे चेक करूँगी। तो पाँच से सात मिनट हो गए थे तो हमारी बरी बहुत ही अच्छी तरीके से पक करके तैयार हो गई है। तो देखिए इस तरीके से ऑडी रैप आप बिछा करके और उसके ऊपर इसे अगर बड़ी को तोड़ेंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं चिपकती है। तो एक बैच तो मैंने निकाल लिया था और ये जो दूसरा बैच है इसे क्या करेंगे ना, दोबारा से ढक करके और इसे पकने के लिए छोड़ूँगी। तो आप देखिए मैं इसे तोड़ करके बताती हूँ। तो ये इतनी जल्दी पक जाती है ना और इतनी अच्छी लगती है खाने में। अगर आप इसे चाट मसाला, नींबू का रस वगैरह डाल करके भी खाना चाहेंगे ना तो आप इसे खाएँगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगी। मैं तो कभी कभी इसे इस, मतलब इस तरीके से भी खाती हूँ। अब क्या करेंगे ना कि दूसरी तरफ़ मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, इसमें आधा चम्मच मैंने जीरा डाला है, एक तेज़ पत्ता डाला है और साथ में दो से तीन टुकड़े करके मैंने लाल वाली मिर्च डाल दी है। थोड़ी सी मैंने हींग डाली है इसके अंदर और साथ ही मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को कूट करके इसके अंदर पेस्ट डाला है ताकि इसका टेस्ट और भी अच्छा है। तो इस तरीके से जब आप मतलब कूट करके इसके अंदर मसाले डालते हैं ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे कंटिन्यू चला लेंगे एक से दो मिनट के लिए और फटाफट से मैं क्या करूँगी ना कि दूसरी तरफ़ जार में मैं दो छोटे साइज़ के प्याज लिए हैं मैंने, इन्हें मैं काट करके और मिक्सर में डाल करके इसका फाइन सा पेस्ट बना लूँगी, यानी कि थोड़ा अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी। अगर आपके पास चॉपर हो तो आप उसमें भी इसे बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर सकते हैं। अब मैंने तेल के अंदर प्याज डाल दिया है और प्याज को अच्छी तरीके से हमें भून लेना है। करीबन इसे भूनने में दो से तीन मिनट आपको लग जाएँगे। अब इसके अंदर थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और साथ ही मैंने इसके अंदर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है और साथ ही मैंने इसके अंदर आधा चम्मच किचन किंग का मसाला भी डाला है और मसालों को हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। इसे भूनने में आपको दो से तीन मिनट टाइम लग जाएगा। अब मैंने इसके अंदर दो टमाटर को पीस करके और डाल दिया है। अगर आप पीसना नहीं चाहें तो आप बिल्कुल बारीक काट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन पीसने से क्या होता है ना, इसकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होती है, यानी कि ग्रेवी बहुत ही थिक बन करके तैयार होती है। अब टमाटर डालने के बाद आपको इसे कंटिन्यू चलाना है और इसे भी भूनने में आपको दो से तीन मिनट टाइम लग जाएँगे। मसाले को जितना अच्छा आप भूनेंगे, सब्ज़ी उतनी ही सुपर टेस्टी बन करके तैयार होगी। मसाले को भूनने में कभी भी जल्दीबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हमारा मसाला बिल्कुल भून करके तैयार हो गया है। इसे भूनते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं और देखिए इसमें से तेल रिलीज़ होने लग गया, यानी कि हमारा मसाला पक चुका है। अब मैंने इसके अंदर डाल दिया है पानी। तो पानी आपको थोड़ा सा ज़्यादा रखना है ताकि जब हम इसके अंदर बरी डालें ना तो मसाला क्या होता है ना कि बहुत बार तरी हमारी सूख जाती है और तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी ज़्यादा ही रखा है। अब इसके अंदर हमने जो बरी बनाई थी ना मसूर के दाल की, वो सारी बरी इसके अंदर डाल देंगे और डालने के बाद आपको इसे ज़्यादा नहीं उबालना है, सिर्फ एक से दो उबाल आएगा, उसके बाद आपको फ्लेम बंद कर देना है। तो देखिए अब इसमें एक से दो उबाल आने लग गए हैं। अब इसके ऊपर से मैंने डाल दिया थोड़ा सा कसूरी मेथी डाली है, साथ ही मैंने इसके अंदर आधा चम्मच गरम मसाला डाला है। तो अगर घर का पिसा हुआ गरम मसाला रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मार्केट वाला गरम मसाला भी बहुत ही अच्छा मिलता है, तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ऊपर से मैंने इसके अंदर थोड़ी सी कटी हुई हरी पत्तीदार धनिया डाल दी है। और अब आपको इसे बिल्कुल भी नहीं चलाना है, यानी कि हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बन करके तैयार हो गई है। तो आप इसे पूरी से, पराठे से, राइस से, आप इसे किसी भी तरीके से खा सकते हैं। जब भी आप इसे बनाएँगे तो सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी।
और जैसे क्या होता है ना कि बेसन गट्टे की सब्ज़ी तो हम अधिकतर बनाते रहते हैं तो तो बहुत ही कॉमन सी सब्ज़ी हो गई है, लेकिन अगर आप एक बार इसे बनाएँगे तो बहुत लोग तो पता भी नहीं लगा पाएँगे कि आपने आज सब्ज़ी जो बनाई है वो किस चीज़ की बनाई है। तो आप एक बार ज़रूर से इसे ट्राई करें तो ये बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और अगर घर में कोई गेस्ट आ रहा है तो आप तब भी बनाएँगे तो उन लोगों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और आप ये देखिए कि ये जो बरी बनी है सॉफ्ट बन करके तैयार हुई है। तो अब मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.